कर जो टॉपिक आज स्टडी करने वाले अपन वो है गंजर्वेशन ओफ मुमेंटम ग्या इस को हम कह सकते हैं मुमेंटम कंजर्वेशन कि कि अ था चलीचन में एक जिए पेसंट मेंने देखंट के स्टेटमेंट क्या होता है तो अपोर्दिंटो 62 zijn एक आपर क्यों मुमेंटम कुनजलिंटो। एक एक कोर इक निक डूतौ। का कंशल बेशर्ट sì पर현 रिक है कि एक फैर kayak कोनाफ कंशके लोड रिक को मुटनblowing अवकॉटिंटो। जो तो if external force okay if external force is not acting not acting on an isolated system okay isolated system okay if external force is external force is not acting on an isolated system then it's it's system ka then it's total momentum then it's total momentum total momentum remains total momentum remains conserve total momentum remains conserve according to momentum if external force is not acting on an isolated system then its total momentum remains conserve isolated system no momentum सब्सक्राइब तो मुमेंटम हम लेते हैं कि मुमेंटम इसक्राइब तो यहां से अगर मैं चेंज इन मुमेंटम निकालो तो किस्ता जाएगा चेंज इन मुमेंटम तो चेंज इन मुमेंटम क्या जाएगा फाइनल मुमेंटम माइनस इनीशल मुमेंटम तो फाइनल मुमेंटम किता यहां पर पीटू है और माइनस पीवन ठीक है यह जो पीवन है तीवन टाइम पर है उसको तो अपन के देंगे इनीशल मुमेंटम यह इन इश्व मोमेंटम तो ओग और यह हो गया वमारा फाइनल मुमेंटम फाइनल पॉप अंग है तो देखो चेंज मुमेंटम चाहों का माइनस इनीश्व मोमेंटम यानि कि पी टू-पी वन ऐसे अगर अपन निकालने के चेंज इन चेंजी इन टाइम यानि के टाइम इंटर्वेल अपने लिए चेंज इंट तो चेंज इन टाइम क्या जाएगा टी-टू-टी-वन हो जाएगा ठीक है समझवारी ना बात हम क्या study करें और इस एक्सिटनल और आगर एक्स्टनल पोर्स नहीं कर रहा है जीरो है तो उसका जो टोटल मोमेंटम कंजर्व रहने का मतलब है जो मोमेंटम पहले था वह मुमेंटम बाद में रहेगा तो इस चीज़ को अपने क्रूफ कर रहे हैं ने लुए पूरुब करने लिए बोटों लगा है डिवाइट अब टाइम किता जो इनिशल मुमेंटम किता हो गया तो यहां से अपनने निकाला चेंज मुमेंटम मैंने इनीशल मुमेंटम यानि कि शेंज इन टाइम मैं आगया इसमें वेल्यू रख देते हैं धर अब एक्वेशन वन में तो आप रखोगे तो एक्सटरनल क्या आएका चेंज in momentum change in momentum क्या है आपका P2-P1 change in momentum क्या है P2-P1 और time interval time interval क्या है T2-T1 ठीक है अब हम जहां कहते हैं कि if external is zero external force जो है वो जीरो है क्या अपना लोग का किया रहा है कि कोई external force act नहीं हो रहा है तो अगर external force 0 है तो फिर यह equation क्या हो जाएगी 0 is equal to यह जाएगा P2-P1 divided by P2-T1 और यहां से आपके पास क्या जाएगा P2-P1 is equal to क्या जाएगा जीरो आजाएगा यानि कि यहां से आपके पास आजएगा P1 is equal to P2 ठीक है P1 is equal to P2 आगया तो इसका क्या मतलब है यह equation 2 आई अपने पास तो P1 is equal to P2 आगया क्या मतलब है कि जो नहीं लग रहा हो तो उस केस में जो उसका total momentum है वो क्या रहता है गांजर्व रहता है यह क्या किलाता है momentum conservation लो इस तरह से आप प्रूफ कर सकते हो हैंस प्रूफ इसको बोलते है momentum लो ठीक है यह conservation of momentum लो तो यहां पर हमारा टॉपिक है proof of momentum conservation लो लो यह राइट साइड जारी है राइट साइड इस से मोशन करते हैं ठीक है यह तो हमारे पास हो गई बॉड़ी प्रूब्ष अप्रूब्ष इस वाड़ी नाधर बॉड़ी लेता है अपनम इस वाड़ी ठीक है यह कि इसका जो मास फर्स्ट वाली जो बॉड़ी यह इसका मास है M1 और इसकी जो velocity है वो है V1 सेकिंड वाली जो body है इसका mass है M2 और इसकी velocity है V2 ठीके अगर इसका momentum निकालू P1 ठीके अगर इसका momentum निकाले हम तो इसका momentum कितना जाएगा M1 V1 momentum क्या होता है mass into velocity ठीके और इसका momentum निकाले P2 तो यह कितना जाएगा M2 V2 आ जाएगा निया जाएगा तो हम क्या करता है यह जो दोनों bodies है इनको system माल लेते हैं जो मैंने system भी वहां पर वर्ट यूजवा था ना isolated system ठीके तो यह जो दोनों bodies है अपने एक system माल लिया तो यह जो system अपन पानेंगे यह क्या होगा isolated system system का मतलब है कि इसमें बाहर से ना तो कोई चीज अंदर आएगी ना अंदर से बाहर जाएगी जैसे थर्मस होती है ना अपनी थर्मस में आप चाहे रख दो तो गरम रहती है वो क्यों कि अजिए थर्मस से कोई हीट बाहर नहीं जाती और बाहर से कुछ अंदर नहीं आता तो यह सिस्टम है जो कि इसको क्या बोलते है अपना आइसोलेट्ट सिस्टम ठीक है तो देखो सबसे पिए अपने बनाया फिगर ए इसकी वेलेशिटिए यहां पर क्या है वीवन है ठीक ह यहां पर आजाएगा यूवन और यहां पर आजाएगा यूवन और यहां पर आजाएगा तो टोटल मुमेंटम कितना हो जाएगा TOP कर लेता हूं लहाँ करना वह प्लस को ठीक है तो तो किता यह अंथ कि अध्यक my आजाएगा इसको वेशं कर दें न जाए complexity έश्ए धे आप मालों की तई जादा है यू टूसे तो यह दोणों डार कि लाइड करेंगे करेंगे करेंगे- तो-प्र nessa करते second diagram मनाते हfrage second diagram में क्या हो रहा है.. यह जो दोनों objects है या यह दो bodies लिए यह आपस में क्या करेंगी Haid को मतलब ये वाली बॉड़ी तो एती ये वाली बॉड़ी क्या थी अब जैसे कोलाइड होंगे जैसे यह कॉलाइड थोंगे अगर ये क्या होगा वाली जो बॉड़ी है वह बी वाली बॉड़ी पर फॉर्स लगाई О庭ास इसको एकальной गिए FAB, इसको क्या लिख दिया आपनने FAB, जैसे ये टक्राएंगे, तो FAB मतलब A वाली बॉड़ी बॉडी पर फोर्स लगाईगी, और Newton's third low से क्या होगा, Newton's third low क्या according क्या होगा, B वाली बॉड़ी भी A वाली बॉड़ी पर फोर्स लगाईगी, ठीक है, हर क्या होता है और यह फोर्स लगाया यह बॉडि दी ऊपैज बी वाली बॉडि पे इनुब क्या है डूरिंट कॉलिजर्ड फिकल भी क्या है डूरिंग कॉलिजण एकभी क्या है अपना फिंगर वी हो गया अब जैसे इंक इनके नुनों का Absolute हुआ तो कॉलिजन के बाद मालनो तीसरा डाइग्राम में बना रहा हूं यहां पर कॉलिजन के बाद क्या हुआ कॉलिजन के बाद क्या हुआ यह वाली बाडी थी यह वापिस मालनो राइट साइड में ही इसा आप अगर इसका मोमेंटम निकालें यह हमने जो फिकर बनाया है है यह बनाए अपनेपरिस आंकिए कि क्या आफ जाएन पुकिन यह कितना होग अप्टर कोल्यजिन मुमेंततम देखो क्यों गसे एया यह तो आफ्टर कोलीजिन अगर मैं टॉटल मुमेंठ दॉटलास अös आफ्टर कॉलीजन तो टोटल मुवेंटम आफ्टर कॉलीजन क्या होगा इनका सम हो जाएगा यानि के पीवन डेश प्लस पीटू डेश यह सम हो जाएगा इसका तो सम करो तो कितना जाएगा आपके पास M1 V1 plus M2 V2 आजाए यह अपने पास आजाएगी second equation ठीक है तो सबसे पहले तो तीनों डाइग्राम्स देख लो यहाँ पर भी एक है isolated system है बस यह बाल से इसके अंदर और बहार से कोई अभी देखो आप बहार से कोई लग रहा है कि इस पर यह पूरा system isolated system है इस system के बहार से अगर कोई फोर्स लगेगा तो उसको अपने एक्स्टरनल पॉर्स तो आप तीनों डाइग्राम देखो तो एक बार और मैं आपको समराइज कर देता हूं ध्यान से देखना कि दो बोडीज है बोडीज का मास है M1 और M2 before collision उनकी जो velocity है वो क्या U1 U2 है ठीक है तो before collision का डाइग्राम है यह तो total momentum किता हो जाए पहले momentum इनका निखाल लो M1 U1 इसका momentum M2 U2 तो total momentum किता हो गया इनको sum कर दोगे तो यह आ जाएगा M1 U1 plus M2 U2 during collision अगर मालों की जो velocity है U1 जो है वो ज्यादा U2 से तो यह क्या करेंगे दोनों collide हो जाएगे तो collide जब होंगे जैसे collide होए तो collide जब होंगे तो A वाली जो body है वो B पर force लगाएगी B वाली body क्या होगी A पर force लगाएगी ठीक है अब इधर आजाओ आप यहां पर आजाओ इ यहां तक समझ में आया आपको आगे देखते हैं आप अपन इसमें क्या करते हैं न्यूटन्स थार्ड लो लगा देते हैं कि बाए बाए न्यूटन्स थार्ड लो ठीक है बाए न्यूटन्स थार्ड लो से क्या होता है कि यह जो force था F A B is equal to क्या जाएगा minus F B A हो जाएगा हो जाएगा निया जाएगा इस equation को आपन करते हैं second करते हैं इसको third करते हैं यह जाएगा थार्ड एक्वेशन में यह F A B लिखा हो है ना आपने F A B F A B का मतलब क्या है F A B का मतलब है कि force applied और सप्लाइड बाए बाड़ी के ठीक है पोर्स अप्लाइड बाड़ी ए और बाड़ी बी बी डूरिंग ड्यूरिंग कॉलिजन जब उनका कॉलिजन हुआ तो ए वाली बाड़ी ने बी वाली बाड़ी पर जो फोर्स लगाया उसको हमने लिखा एसे ही दूसरा क्या है एफ बी ए तो एफ बी ए क्या है फोर्स अप्लाइड प्लाइड बाए बाड़ी बी ठीक है ओन बाड़ी ए ओन बाड़ी ए ड्यूरिंग कॉली झे तो अभिये जो फ फोर्स होंगे क्या एक्शन इक्शन फोर्ससर एक्षे औरिप्शन फोर्स मतलाब इनका मेग्री ठोल का पर डारेक्शन क्या होगी आपोजिट उगी तो डारेक्शन आप्फोजिट और इसलिए फारेक्षाइं लगा it if if time interval if time interval that only time interval of collision is माननों टाइम इंटर्वेल जो है कोलिजन करी है तो अपन और यूटन शेकिन लोगा रहें तो न्यूटन सेकिन्ड लोग क्या केता है न्यूटन सेकिन्ड लोग केता है कि जो यह फोर्स एक्स जो फोर्स अप्लाइड हुआ है आपका डेट पोर्स इकल्टू तर चेंज जिन मुंच्टम डिवाइड वाइड टाइम इंटरवेल थी के लिए धो जो बाडि भी है जो प्रॉड़ी भी पर कौन सा फोर्स लग रहा है ऐट यह फे वी लग रहा है है इस वाली जो बाटी थो कौन सा स्वेख़ रहा है इस लग मोई से लग रहा है ah यह देखो ना और यह फोर्स लगने के वजह से जो मुमेंटम चेंज हुआ है बॉड़ी बी देखो यह री बॉड़ी बी बॉड़ी बी का पिता था पीटू और बाद में किता हो गया पीटू डेश हो गया ठीक है तो कितना किसे निकालते है बाद में से पहले वाले को माइनस करते है तो इसको हुआ है पिटू डेश मांस लिचने मोमेंटम केसे लगे देखो कितना कितना देखो कितनी आपकी इवाइड डिलीक्टान कसके अपने टाइम माना एक पॉलीजन का तो जितले वह लोग ऐपस में को लाईड करेंगे उतने टाइम तक ही वह फोर्स लगाएंगे एक दूसरे को पर ठीक है तो ये एक एक एक्वेशन आगई अपने पास जीए तो किसके लिए आगई बॉड़ी बी के लिए इसे ही अपन लिखें कि फोर बॉड़ी ए फोर बॉड़ी ए ठीक है तो ए वाली बॉड़ी पर देखो फोर्स लग रहा है तो फोर्स अफ्लाइट वर बॉड़ी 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 ऑन बॉड़ी ए तो बॉड़ी ए पर कितना फॉर्स लगfolg यहाँ पर किता एफ Northwest यहां पर किता जाएगा जात है थीक है चमाँँ प्रिवन डेश की वेलु कित्ती है फी वन और पी वन की वेलु कित्ती है एम वन यू वन ठीक है और टाइम इंटर पिछ ता जहेंगा प्रियां समझना आया यह यह वैलु समझना ही कैसे निकाली है कुछ पूछना यहां पर बोलो अब देख़ एक बार पूरा ड्राइब करते हैं अब देखो एक्वेशन थी में वेलू रखो आप इनकी एक्वेशन थी में एक्वेशन थी में एफ एबी-की वेलू रखो कितनी आ माइनस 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 यहां पर रख दो माइनस करके माइनस माइनस यह टाइम आगे तो इस टी को काट दो कैंसल कर दो माइनस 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 यह टीवान कर दो इसको इधर लेकर जाओ तो किता जाएक यह माइनस यह यह आ जाएगा जा गया और इधर कित्ता जाएगा आपको पास M1 V1 प्लस M2 V2 ठीक है यह माइनस का था इस तरफ लागो तो प्लस का जाएगा यह जाएगा M1 V1 प्लस M2 V2 अब देखो M1 V1 प्लस M2 V2 क्या है M1 V1 प्लस M2 V2 यह देखो है रहा M1 V1 प्लस M2 V2 equation 2 से क्या है total momentum after collision और यसे यह देखा मर्य यूवन फ्लस M2 एक डूल विफर कॉलिजन तो यह तो आपका हो गया total momentum साथ है total momentum एक विफर पॉलिजन एक है टोड़ उप्वड वर पली उपक्वार लिए इस साइड ना है विफर राही है है तोटेटल मोमेंटम तोट प्रलॉट अफ्टर पॉलिज़ इक तो अपना किया है कौन ж can को किया बोलते है मोमेंटम कंजर्वेशं मोमेंटम कंजर्वेशं लो गाना मुइंट अब absence of external force the total momentum remains conserved. So total momentum remains conserved. यानि जो पहले जो momentum था, बाद में पिपकोई momentum रेगा. तो देखो यहाँ से क्या रहा है? Total momentum before collision is equal to total momentum after collision. यहाँ से क्या हुजाएगा? यह proof हो जाएगा? Hence proof. यह क्या हो जाएगा? आपका proof हो जाएगा? Hence proof. यही क्या होता है? । पॉष्य सकते में सब्सक्राइब करो से जो आपके गश्ड ने रखेंगी तो इसको बोल जाता है एक एक तुमालों कि एक यह लिए दो डाइग्राम में ने बना रहे हैं विफॉर फाइरिंग अटार फाइरिंग के बाद आपकी गुंड Łचैंग से यह किइसा करते हैं कि सबसे पहले हम लेते हैं जिका मतलबों मास ऑफ गर वहर गया मास ऑफ गर भन एंगी ले ले लेते हैं एकव्याक्रा आपका मास उफ बुलीट फिक है यह आपका Kunden को ऑप Bennett now इबिफोर फाइरिंग ँभी ईबिफॉर फाइरिंग वेलोसिटी ओफ वेलोसिटी ओफ गन एंड बुलेट विल पी फिर पायरिंग गोली चलाने से पहले गन और बुलेट जीरो ठीक है है पूर फायरिंग गंड गॉनिट विल वीजिए ओगी जिरू होगी तो अगर अगर आब यहां से अपना निकालें कोई टोन मोंगतम मुट टोन मुटंम को ओंग बिपोर फाईरिंग शोर फारिंग टोन मुटम से और अभी तो है तैंगे perfect of mass into velocity. अब mass तो नहीं है यह विलो सीटी क्या जीरो है तो विलो सीटी 0 है तो तो अब लेते है वेलो सीटी आप बुलेट थीप है और केपिटल वी यहाँ पर लगें एकर तो जितनी ऐ्लोक सीटी से यह गन ?? उसे को भूला पर तो अगर टोतल मुवेंटम में लिका लें अपनी यहाँ पर टोतल मुवेंटम टोटल मुमेंटम आफ्टर फाइरिंग लिकाले तो वह जाएगा P2 ठीक है तो टोटल मुमेंटम कैसे लिकालोगे बुलेट का मास इंटू बुलेट की वेलोसिटी और गन का मास इंटू गन की वेलोसिटी तो बुलेट का मास किता है एम बी और वेलोसिटी किता है स्मॉल भी गन का मास किता है एम जी ठीक है और उसकी वेलोसिटी क्या है कैपिटल यह आगई आपकी सेकेंड एक्वेशन अब हम यहां पर आप देखो इस पर कोई एक्स्टरनल पोरस एग्प नहीं कर रहा तो हम क्या कर सकतेऊं ऑस उस एक्सटरनल पोर्स जो है वह वह कि कि बराबर होने घ्वville विलिट बुलुरुट्टाइज कर एक्स्टरनल पोर्स अगर जीरो है तो इनिशल आप लाएसल्सका तो यहां से आप मिद को मास व्लैट के एंद्क प्रिंठी तो यह आपका आएगा इसका फॉर्मॉला आएगा रिकॉइल ऑफ गर्ड़ा ठीक है यानि गन कितनी वेलोसिटी से पीछे की तरफ जाएगी यह इसका फॉर्मॉला है तो आपको ऐसे मुमेंटम कंजर्वेशन लो लगा दो या फिर आप चाकरो डारेक्टिव फॉर्मॉला तो वी मतलब होता है वेलोसिटी ऑफ गन जित्ती वेलोसिटी से गन का है पीछे की तरफ जा रही है और इसी चीज को बोला जाता है रिकॉइल ऑफ गन का फॉर्मॉला क्या होगा वेजिकल टू माइनस मास ओफ बुलेट डिवाइड वास ओफ गन इस तो वेलोसिटी आफ ठीक है तो यह चीज के लाईए कि कोईल ऑफ गन